हेलो बच्चों, let's see this question. The order of reactivity of carbonyl compounds for nucleophilic addition is. Means हमें इस क्वेश्चन में कार्बोनाइल कंपाउंड्स का reactivity order find out करना है फॉर nucleophilic addition के लिए। तो A B C D option दिए हुए हैं, we have to find the choose correct one. So की कंसेप्ट यहाँ पे लग जाएगा, that is electrophilic nature of carbonyl carbon. तो देखिए कार्बोनाइल कार्बन का इलेक्ट्रोफिलिक नेचर जो उस पर डिपेंड करेगा ये reactivity of nucleophilic addition का। देखिए कैसे, मैं कोई सा भी एक रैंडम कार्बोनाइल कंपाउंड बना लेती हूँ इस तरीके से। इसमें दो अल्काइल ग्रुप है, आर और आर डैश, ये अराइल भी हो सकते हैं, अल्काइल भी हो सकते हैं। इस पर अब कौन ऐड होगा, न्यूक्लियोफाइल। ये न्यूक्लियोफाइल पे क्या होता है आपको पता है, नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये कहाँ अटैक करेगा, जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी ज़्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी का मतलब इलेक्ट्रोफाइल नेचर जहाँ ज़्यादा होगा, क्योंकि कार्बोनाइल कार्बन में कार्बन क्या होता है आपका इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव रहता है और ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है, तो वो आपके पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है, तो जिसकी वजह से कार्बन पे डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी कि उस पर एक इलेक्ट्रोफिलिक नेचर जनरेट हो जाता है और वहाँ पे कौन ऐड हो जाता है फिर, न्यूक्लियोफाइल। तो ये यहाँ पे क्या है, कार्बन, कार्बोनाइल कार्बन क्या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, यानी कि इसमें इलेक्ट्रोफिलिक नेचर है due to the electronegative oxygen. तो ये जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक नेचर होगा, इलेक्ट्रोफिलिक नेचर, इलेक्ट्रोफिलिक को हम पता है ई पॉजिटिव से दिखाते हैं, तो ई पॉजिटिव नेचर जैसे जैसे बढ़ेगा इस कार्बोनाइल कार्बन का, इस पे nucleophilic addition क्या होगी, इंक्रीज होगी। न्यूक्लियोफाइल उतनी जल्दी से इस पे एड ऑन हो जाएगा इस कार्बोनाइल कार्बन पे। तो हम वन बाय वन अपने जो ऑप्शंस में कंपाउंड्स दिए गए हैं उनको चेक करते हैं। तो first we have A R का मतलब अराइल ग्रुप है, इस पे दो अराइल ग्रुप हैं, देन आर अल्काइल ग्रुप है इसमें R C O R, then A R C double bond O यहाँ पे एच है, then R C double bond O H, then H C O O H. ये हमें पांच कंपाउंड दिए गए हैं। देखिए अराइल कंपाउंड जो होते हैं वो प्लस आर इफेक्ट दिखाते हैं, मीन्स प्लस आर का मतलब रेजोनेंस इफेक्ट दिखाएंगे, और ये अल्काइल ग्रुप क्या दिखाते हैं, plus I effect, means inductive effect. और यहाँ पे एक प्लस आर ग्रुप होगा क्योंकि एक ही अराइल ग्रुप है, यहाँ पे एक ही अल्काइल ग्रुप है तो ये प्लस आई इफेक्ट दिखाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए आप फर्स्ट कंपाउंड में प्लस आर का मतलब क्या है, अल्काइल ग्रुप को मैं ऐसे दिखा सकती हूँ, यहाँ पे बेंजीन की तरह इसको मैं एज इट इज़ लिख देती हूँ ए आर। अब देखिए कार्बोनाइल का नेचर क्या होता है, ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसलिए इस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज रहता है और वो पाई इलेक्ट्रॉन को थोड़ा अपनी तरफ शिफ्ट कर लेता है तो इस पर पॉजिटिव चार्ज हो जाता है, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। अब जिसे ये बेंजीन में जो आपको पाई बॉन्ड्स दिख रहे हैं ये रेजोनेंस के थ्रू क्या करते हैं, इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को कम कर देते हैं, मीन्स इस इलेक्ट्रोफिलिक नेचर को कम कर देते हैं। इस पे जो ये पार्शियल पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ है ना उसे काउंटर कर देते हैं, क्योंकि इसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स का डीलोकलाइजेशन हो जाता है ड्यू टू द रेजोनेंस, यानी कि ये हो जाएगा ऑक्सीजन पे नेगेटिव, ये आर, यहाँ डबल बॉन्ड जनरेट हो गया, ये यहाँ पे ऐसे, और आपका यहाँ डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड इस तरीके से जनरेट हो गया, और यहाँ पे आ जाएगा एक पॉजिटिव चार्ज। तो ये हो गया ना, यानी कि ये अब कार्बन क्या हुआ है, पार्शियली इलेक्ट्रॉन रिच है एक तरीके से, पार्शियली इलेक्ट्रॉन रिच है, या फिर कह सकते हैं हम इस पे जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर था, मीन्स इसका इलेक्ट्रोफिलिक नेचर था, वो काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हो गया है, क्योंकि इसमें दो आपके अराइल ग्रुप हैं, दोनों ही प्लस आर इफेक्ट दिखाएंगे इस तरीके से, तो इसका इलेक्ट्रोफिलिक नेचर बहुत कम हो जाएगा, यानी कि इस पर न्यूक्लियोफाइल इजीली अटैक नहीं कर पाएगा, Nucleophile can not easily attack, समझ रहे हैं। और यहाँ पे क्या है, प्लस आर इफेक्ट, यानी कि इस पे भी क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन आपके रिलीज करेंगे कार्बोनाइल कार्बन पे, इस पे इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे, बट अराइल ग्रुप से कम करते हैं, क्योंकि प्लस आर इफेक्ट जो होता है वो ज़्यादा पावरफुल होता है प्लस आई इफेक्ट से, ठीक है। तो इसीलिए ये आपका इसका इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर भी डिक्रीज होगा, बट कंपाउंड जो हमारा फर्स्ट कंपाउंड है उसके कंपैरेटिवली ये जो कार्बोनाइल कार्बन है वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ही प्लस आर इफेक्ट वाला कंपाउंड है, थर्ड वाले में, फोर्थ वाले में प्लस आई इफेक्ट वाला है, ठीक है। तो अगर हम ऑप्शंस देखें, ये जो आपका है ये मोर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, क्योंकि इसमें एक भी ऐसा कंपाउंड नहीं, ग्रुप नहीं है जो इलेक्ट्रॉन रिलीज करता हो, तो ये मोर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो इस पे मोर इजीली न्यूक्लियोफाइल अटैक कर जाएगा, क्योंकि इसमें मोर इलेक्ट्रोफिलिक नेचर है। समझ में आ रहा है? तो सबसे ज़्यादा हमारा nucleophilic addition होगा सबसे जल्दी से, वो किसको होगा, एच टू सी ओ। अब देन देखिए देन आपका ये आपका इसमें जो आपका फोर्थ वाला है आर सी एच ओ इसमें हो जाएगा क्योंकि इसमें एक ही प्लस आई इफ़ेक्ट है। अब देखिए इन दोनों की बात करें, इन दोनों में इसमें एक प्लस आर इफ़ेक्ट है, इसमें दो प्लस आई है, मीन्स थर्ड कंपाउंड में इस वाले में एक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है और आपके सेकंड वाले में दो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है। यहाँ पे लिख सकते हैं टू इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है यहाँ पे इस वाले में, और इसमें वन इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, तो इसकी वजह से वन इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी होगी carbonyl कार्बन पे, तो ये ज़्यादा आपका nucleophilic addition दिखाएगा। देन अब सेकंड और फर्स्ट में मैंने क्या बताया, प्लस आर ज़्यादा डोमिनेंसी होती है उसकी, पावरफुल होता है देन प्लस आई से, और दोनों ही कंपाउंड में दो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है और सेकंड वाले में भी, दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, तो हम पावरफुल स्ट्रेंथ की बात करेंगे, प्लस आर वाला ज़्यादा स्ट्रेंथ उसमें होती है, तो ये आपका लीस्ट क्या होगा, इलेक्ट्रोफिलिक nucleophilic addition दिखाएगा। तो R two A R two C O और फिर आर टू सी ओ, ये आपका ज़्यादा nucleophilic addition रिएक्शन दिखाएगा then A R two C O से। तो ये हमारा ऑर्डर है, ऑप्शन चेक करते हैं, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। I hope you understood it well, best of luck.